गुड मॉर्निंग एवरीवन, मेरा नाम Prashant Mishra है और आप हैं हमारे साथ आपके अपने चैनल Shiksha Foundation में। जैसा कि डेली हमारी Current Affairs की वीडियो सुबह सात बजे आ जाती है, उसी तरह आज भी हम हाजिर हैं आपके सामने आपकी आज की 26 September की Current Affairs के साथ। अगर आप लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया है, वहाँ से आप ले सकते हैं या फिर आप लोग इसे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखते हैं आज की important Current Affairs. Who among the following has been named in Time Most Influential People list? Time की एक मोस्ट इन्फ्लुएंशियल लिस्ट आती है हंड्रेड लोगों की, उस हंड्रेड लोगों में सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल पर्सन कौन था या सबसे ज़्यादा प्रभावशाली व्यक्ति कौन था? तो इसका आंसर है नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी जी को सबसे प्रभावशाली सौ व्यक्तियों में शामिल किया गया है। अब टाइम मैगजीन की बात आती है तो टाइम मैगजीन जो है, टाइम मैगजीन ने अपनी पहली ये लिस्ट जो पब्लिश करी थी वो थर्ड मार्च 1923 को पब्लिश करी थी। कब की थी? थर्ड मार्च 1923 को पब्लिश करी थी। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, Ahmed Ismail Torema has been elected as a president of the Bougainville which is the autonomous region of the which country. Bougainville के इस्माइल टोरोमा को प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है। वो ये बोगनविल जो है वो किस कंट्री की टेरिटरी है? तो ये है पापुआ न्यू गिनी की। इसका आंसर है पापुआ न्यू गिनी। अब अगर आगे बात करते हैं तो साइप्रस की कैपिटल निकोशिया है, बांग्लादेश की ढाका है, पपुआ न्यू गिनी की पोर्ट मोरेसे है और फिजी की सुवा कैपिटल है। ये कैपिटल भी एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं तो इन्हें आप लोग कागज़ पेन लेके बैठा करिए और इन्हें नोट कर लिया करिए, जो कि आपको आगे फ़ायदा करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। <clears throat> What what the GDP growth prediction of India for year 2020 as per UNCTAD. पहले तो अंकटाड का फुल फॉर्म कई एग्जाम में पूछा जा चुका है, जिस अंकटाड का फुल फॉर्म होता है United Nations Conference on Trade and Development. तो एक बार फिर बताता हूँ, United Nation Conference on Trade and Development इसका फुल फॉर्म होता है। इसने जीडीपी फॉरकास्ट करा है 2020 के लिए। तो यहाँ पर ये ये पूछ रहा है अंकटाड या United Nation Conference on Trade and Development ये पूछ रहा है क्वेश्चन कि इसने कितनी आपकी जीडीपी 2020 के लिए फॉरकास्ट करी है या कितनी जीडीपी रहने की संभावना है। तो इसका आंसर है माइनस फाइव पॉइंट नाइन परसेंट, मतलब हमारी जीडीपी जो है उसका माइनस में ग्रोथ रहेगा 2020 में फाइव पॉइंट माइनस फाइव पॉइंट नाइन। अब अंकटाड की बात आई है, United Nation Conference on Trade and Development, तो इसका इस, इसका जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ था, इसका जो फाउंडेशन हुआ था वो 30 दिसंबर 1964 में हुआ था तथा इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में है और इसके हेड जो हैं उनका नाम है मुखीसा कितुई, मुखीसा कितुई, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। इसमें एक चीज़ और देख लीजिए आप लोग, इसमें 2020 के लिए ग्रोथ रेट बताया गया था, जो प्रेडिक्शन था वो माइनस फाइव पॉइंट नाइन है और ये 2021 का प्रेडिक्शन जो है वो पॉजिटिव है 3.9। तो ये आप लोग नोट कर लीजिएगा, 2021 का भी प्रेडिक्शन अंकटाड ने दिया है और वो दिया है 3.9। नेक्स्ट देखते हैं, What was the profession of Bhupen Bhupesh Pandya who passed away. Bhupesh Pandya का प्रोफेशन क्या था, वो क्या करते थे और उनकी रिसेंट में अभी मृत्यु हो गई है। तो ये एक एक्टर थे। आप लोगों ने पिक्चर देखी होगी विक्की डोनर। विक्की डोनर पहले ही आयुष्मान खुराना की मूवी थी जो उन्होंने डेब्यू किया था, इसमें इन्होंने काम किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वर्ल्ड मैरीटाइम डे वो 2020 इज ऑब्जर्व्ड ऑन। जो वर्ल्ड मैरीटाइम डे जो ट्वेंटी ट्वेंटी था वो किस दिन ऑब्जर्व किया गया? तो 24 सितंबर को वर्ल्ड मैरीटाइम डे मनाया गया। अब वर्ल्ड मैरीटाइम डे मनाया गया तो वर्ल्ड मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन की बात आती है, तो वर्ल्ड मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है लंदन में और इसका फाउंडेशन हुआ था 1948 में। फाउंडेशन हुआ था 1948 में और हेडक्वार्टर है लंदन में। इसके अलावा इस एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग लिख लीजिएगा, वर्ल्ड मैरीटाइम डे जो ट्वेंटी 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 में हुआ है इसका थीम क्या था? तो इसका थीम था sustainable shipping for sustainable planet. एक बार फिर बताता हूँ, sustainable shipping for sustainable planet, ये इसका थीम था। नेक्स्ट देखते हैं question, Who among the following has been named in Time 100 most influential people list 2020 in artist category from India? अभी आप लोगों ने देखा था कि नरेंद्र मोदी जी को मोस्ट इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंस पर्सन में उनका नाम गया था। अब यहाँ भी मोस्ट इन्फ्लुएंस पर्सन पूछ रहा है, लेकिन इसकी कैटेगरी जो है वो आर्टिस्ट में है। तो आर्टिस्ट में कौन है? आर्टिस्ट में इसका आंसर है आयुष्मान खुराना। आयुष्मान खुराना को इस कैटेगरी में जो है उनको ये अवार्ड दिया। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been named the 2020 class of 17 young leader for the sustainable development goal.
गोल्स। तो ये जो सस्टेनेबल गोल्स थे उनमें भारत से किसको लीडर का अवार्ड दिया गया है, यंग लीडर का, जो कि 17 ईयर के हैं। इनका नाम है उदित सिंघल। उदित सिंघल को क्या दिया गया है, ये दिल्ली बेस्ड, मतलब ये दिल्ली में रहते हैं और इन्होंने क्या किया है, दिल्ली में जो रॉ प्लास्टिक होता है, जो बेकार प्लास्टिक होता है, उसको मिलाकर इसको डिस्पोज करके उसे मिट्टी में बदल दिया है या उसे मिट्टी में डिस्पोज कर दिया है। इसके लिए उन्हें young leader sustainable development goal का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, Who has been appointed as the brand ambassador of Paytm First Game? Paytm First ने, पेटीएम ने अपना एक गेम लॉन्च किया है पेटीएम फर्स्ट, उसका उन्होंने ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। इसका आंसर क्या होगा? युवराज सिंह, सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़ या वीवीएस लक्ष्मण। तो इसका आंसर होगा सचिन तेंदुलकर। दूसरी चीज़, एक चीज़ और याद कर लीजिए, अभी एक, अभी पेटीएम को गूगल पे ने कुछ देर के लिए प्ले स्टोर से हटा दिया था। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस ऐप को प्ले स्टोर से हटाया गया था, गूगल ने हटाया था, तो पेटीएम को ही कुछ टाइम के लिए गूगल प्ले स्टोर से गूगल ने हटा दिया था। नेक्स्ट देखते हैं अगला question, name the Bollywood actor who has been signed up as Amazon dot com Inc for the Alexa voice assistant. Alexa voice assistant आता है जिसमें आप कुछ बोलेंगे वो आपका आंसर प्रोवाइड करेगी, आपको प्रोवाइड आंसर दिया जाएगा उससे। एक डिवाइस है जो कि अमेजॉन ने बनाई है। अमेजॉन के हेड कौन है? Jeff Bezos. अमेजॉन के हेड जो है वो कौन है? Jeff Bezos. तो इन्होंने किसको, हमारे बॉलीवुड से किस व्यक्ति की आवाज़ को इन्होंने लिया है अपने यहाँ एलेक्सा वॉइस असिस्टेंट के लिए? तो आपके ऑप्शन है नसीरुद्दीन शाह, अमिताभ बच्चन, आमिर खान, बोमन ईरानी। तो आंसर है B Amitabh Bachchan. Next question देखते हैं इसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा। China vow to go carbon neutral by. China ने यह शपथ ली है कि वो जो है अब कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा या कार्बन का उत्सर्जन को वो अपने यहाँ बंद कर देगा। कौन से साल तक? 2030, 2040, 2050, 2060। इसका आंसर है डी 2060। अब चाइना आया है तो चाइना की कैपिटल बीजिंग है। कल हमने आपको दो बैंक बताया था, एक ए आई आई बी बताया था, एक एन डी बी बताया था। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के बारे में बताया था और एक न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में बताया था जिसे ब्रिक्स बैंक भी कहा जाता है। तो ब्रिक्स बैंक या न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर चाइना के शंघाई में है और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का हेडक्वार्टर जो है वो चाइना के ही बीजिंग में है। ठीक है, तो ये नोट डाउन कर लीजिएगा, आपके काम आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अगला बता रहा है, uh, which state has launch Moksha Kalash Yojana 2020। एक मोक्ष कलश योजना की शुरुआत करी गई है और ये किस राज्य ने इसे शुरू किया है? इसका ऑप्शन है यूपी, एमपी, गुजरात, राजस्थान। तो इसका आंसर है डी, राजस्थान। अब राजस्थान की बात होती है तो राजस्थान में कुछ नेशनल पार्क भी होंगे। नेशनल पार्क की बात कर लेते हैं तो राजस्थान में Keoladeo, Ranthambore, Sariska desert national park, Keoladeo national park, Ranthambore national park, Sariska national park और डेजर्ट नेशनल पार्क, ये चार पार्क जो हैं वो राजस्थान में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है which state has launch मुख्यमंत्री ग्राम, मुख्यमंत्री ग्राम पर, परिवहन अचोनी योजना। मतलब किस राज्य ने मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन अचोनी योजना को लॉन्च किया है? ऑप्शन है सिक्किम, त्रिपुरा, असम, मिजोरम। आपका आंसर है असम। अब आप लोगों के लिए एक होमवर्क है, कल मैंने असम के सारे बताए थे आपको नेशनल पार्क्स, तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि कौन-कौन से नेशनल पार्क असम में पाए जाते हैं, ठीक है। और अब आगे देखते हैं, सिक्किम दिया है तो सिक्किम में कंचनजंगा नेशनल पार्क है। त्रिपुरा दिया है तो त्रिपुरा में क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क है। और इसके अलावा मिजोरम दिया है तो मिजोरम में मुरलेन नेशनल पार्क है। फिर से एक बार देख लीजिए, सिक्किम में कंचनजंगा है, त्रिपुरा में आपका क्लाउडेड लेपर्ड है और मिजोरम में है आपका मुरलेन नेशनल पार्क। तो ये इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क जो थे मैंने आपको बताए। और होमवर्क आपका ये है कि कमेंट बॉक्स में ये लिखिएगा कि असम में कौन-कौन से पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which bank has launch safe pay contactless debit card facility. कौन सा ऐसा बैंक है जिसने अभी हाल ही में कॉन्टैक्टलेस सेफ पे नामक डेबिट कार्ड, कार्ड को लॉन्च किया है? पहला State Bank of India, Bank of Baroda, Union Bank of India, IDB First Bank. तो इसका आंसर है D, IDB First Bank. Next question देखते हैं 14, India held a webinar with which country on defence industry global outreach. India ने एक वेबिनार का आयोजित किया और उस वेबिनार का जो है उसने आ, अपने यहाँ वेबिनार इंडिया ने आयोजित किया, उसमें एक डिफेंस आउटरीच पर था। तो इसमें एक पार्टनर कौन था, इसमें इंडिया का पार्टनर कंट्री कौन था या किसके साथ इंडिया ने किया? ऑप्शन आपके हैं यूएसए, यूके, चाइना, इजराइल। तो इसका आंसर है डी, इजराइल। यूएसए की राजधानी वाशिंगटन डीसी, यूके की लंदन, चाइना की बीजिंग, इजराइल की यरूशलेम। ये चारों देश इनकी राजधानियाँ आप लोगों को बता देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। Who participated in annual informal meeting of SAARC Council of Minister. SAARC के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एक मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग में भारत की तरफ से किसने अपना आ, किसने इसमें शिरकत किया है, किसने भाग लिया है? राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, हर्षवर्धन, जयशंकर प्रसाद, जयशंकर। तो इसका आंसर होगा डी, जयशंकर। अब राजनाथ सिंह की बात आई तो आती है तो कल मैंने बताया था इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी जो है ये इलेक्ट जो होते हैं वो लखनऊ से होते हैं, नितिन गडकरी नागपुर से होते हैं, हर्षवर्धन का भी कल बताया था मैंने, ये चांदनी चौक दिल्ली से होते हैं, और जयशंकर जयशंकर जी जो हैं ये आते हैं आपके गुजरात से और ये राज्यसभा एमपी हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं। फिर एक मिनट, आप लोगों को ये सार्क दिया है तो सार्क के बारे में भी डिटेल दे देते हैं। सार्क की देख लीजिए, सार्क का फुल फॉर्म क्या होता है। सार्क का फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Cooperation. एक बार फिर देख लीजिए, South Asian Association for Regional Cooperation, ये सार्क का फुल फॉर्म होता है तथा ये फुल फॉर्म भी कई जगह पूछा गया है तो इसलिए नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके अलावा इसकी स्थापना जो हुई थी अठारह सौ पचासी में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है वो काठमांडू में है और इसकी स्थापना अठारह सौ पचासी में ढाका में हुई थी। ये भी पूछा गया है क्वेश्चन कि सार्क की स्थापना कहाँ हुई थी, तो अठारह सौ पचासी में ढाका में हुई थी। इसके अलावा इसके जो हेड हैं उनका नाम है इसाला वीरा कून, इसाला वीरा कून ये इसके हेड हैं जो कि श्रीलंका से बिलोंग करते हैं। ठीक है, अब आते हैं अपने आज क्वेश्चन ऑफ द डे पे। तो क्वेश्चन ऑफ द डे जो है आपका वो ये पूछ रहा है, how many beaches of India has been selected for the international eco label blue flag certification. International eco label blue certification के लिए भारत, भारत ने कितने अपने बीच या तटों को चुना है जिनको वो international eco label blue flag certification लेने के लिए भेजेगा? इसको आपका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। इसके अलावा जो प्रीवियस का क्वेश्चन है वो देख लेते हैं कल के क्वेश्चन के बारे में। तो प्रीवियस जो हमारा प्रीवियस वीडियो का क्वेश्चन था वो ये पूछ रहा था कि रिसेंटली किस स्टेट ने स्वच्छता कैफे को लॉन्च किया है, तो इसका आंसर है हिमाचल प्रदेश। और आप लोग प्लीज़ जो है कमेंट बॉक्स में लिख के जवाब दिया करिए, जिससे हमारा भी हौसला बढ़ता है और आप लोगों को भी जानकारी मिलती है। Thank you.